नमस्कार दोस्तों, मैं जतिन आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं Crypto Money Mantra के एक नए वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Bitcoin के बारे में, Bitcoin डोमिनेंस के बारे में और साथ ही साथ बात करेंगे यहाँ पर dogecoin के बारे में। क्या थर्टी फर्स्ट मई या फिर थर्टी फर्स्ट मई के आसपास तक क्या dogecoin का प्राइस वन डॉलर के मार्क को टच कर सकता है या नहीं, क्या कुछ अपडेट है यहाँ पर Bitcoin के चार्ट के ऊपर और Bitcoin डोमिनेंस के चार्ट के ऊपर, आप सब लोगों को यही सब जानकारी देंगे इसी वीडियो में। तो बने रहिएगा आखिरी तक ताकि आपको सारी इंपॉर्टेंट अपडेट मिल सके हमारे इस वीडियो में। आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बारी आए हैं तो सब्सक्राइब का बटन बिल्कुल दबा लीजिएगा, बेल आइकन को भी यहाँ से दबा लीजिएगा ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिल सके हमारे वीडियो से रिलेटेड। और साथ ही साथ इस वीडियो को यहाँ से ज़रूर लाइक कर दीजिएगा ताकि हमको मोटिवेशन मिल सके और साथ ही साथ यूट्यूब का जो एल्गोरिथम है उसके हिसाब से अगर आप लाइक करते हैं इस वीडियो को तो दूसरे लोगों तक भी ये वीडियो जो है वो पहुंच सके। तो यही इन सब चीज़ों के साथ यहाँ पर आप इस वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो का यहाँ पर टारगेट रखते हैं कि यहाँ पर दो सौ लाइक्स का टारगेट रखते हैं कि अगर आप यहाँ पर दो सौ लाइक्स अगर आप यहाँ पर इस वीडियो के अंदर करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा खुशी होगी और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो चलिए दोस्तों अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आप सब लोगों से एक बेसिक सी चीज़ पूछना चाहूँगा जो कि आप कमेंट बॉक्स में यहाँ पर कमेंट कीजिएगा। बेशक यहाँ पर एक बार के लिए एक मिनट के लिए इस वीडियो को पॉज करके करिएगा। कल तक जो सिचुएशन बनी हुई थी उसके अकॉर्डिंगली आपके सेंटिमेंट्स मार्केट को लेकर क्या थे कि मार्केट यहाँ से जाएगा नीचे या यहाँ से जाएगा ऊपर, राइट। ये सब कुछ चीज़ें ज़रूर बताइएगा, राइट, क्योंकि यहाँ पर आप पॉज कीजिए, कमेंट कीजिए, बताइए कि आप कल तक बेयरिश थे या बुलिश थे, राइट। अब आगे बढ़ते हैं क्योंकि यहाँ पर हम थे यहाँ पर बुलिश, राइट, और बुलिश होने का मतलब यहाँ पर क्लियरली है कि हमने यहाँ पर आपको सारी जो इन्फॉर्मेशन है वो अपने Telegram Group और टेलीग्राम चैनल पे दी थी कि किस तरीके से मार्केट ऊपर जा सकता है। अगर आप चाहें तो हमारा जो Telegram Group है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल और Telegram Group दोनों ही वहाँ पर ओपन है, आप वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, राइट। तो चलिए दोस्तों अब यहाँ पर हम चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। ये आप देख सकते हैं यहाँ पर कंप्यूटर स्क्रीन पे B T C का प्राइस यहाँ पर चल रहा है thirty nine thousand two sixty five का। इथेरियम भी यहाँ पर ग्रीन में है, डॉट भी ग्रीन में है, बी एन बी भी ग्रीन में है, एडा, एक्स आर पी, सारे कॉइन्स अभी जो है इस समय पे ग्रीन में है, राइट। तो यहाँ पर आप सब लोगों से सबसे पहले जो हम बात करेंगे वो करेंगे यहाँ पर Bitcoin के बारे में। तो Bitcoin के चार्ट के ऊपर आप देख सकते हैं कि ये एक ट्रेंड लाइन बन रही थी, राइट, ग्रीन कलर की ट्रेंड लाइन है। ये चार्ट मैंने आप सब लोगों को टेलीग्राम पे शेयर किया था, अगर आप चाहें तो जाकर देख सकते हैं। टेलीग्राम का लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो ये चार्ट मैंने आप सब लोगों को शेयर किया था जहां पर कि ये जो ट्रेंड लाइन है ये कर दी थी ब्रेक, और ब्रेक होने के बाद ट्रेंड लाइन यहाँ पर हुआ ये है कि अभी जो है प्राइस धीरे धीरे करके ऊपर की तरफ आ रहा है।
यहाँ पर अभी जो एक जो पहली जो रेजिस्टेंस बनी हुई है वो लगभग लगभग फोर्टी थाउजेंड के आसपास बनी हुई है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये फोर्टी थाउजेंड के आसपास जाने की कोशिश की थी, लेकिन फोर्टी थाउजेंड को क्रॉस नहीं कर पाया था Bitcoin. तो उसके बाद अभी भी ये दोबारा से अटेम्प्ट करने की कोशिश कर रहा है कि फोर्टी थाउजेंड को ये ब्रेक कर दे। जैसे ये फोर्टी थाउजेंड के आसपास को ब्रेक करता है तो उसके बाद forty two thousand four hundred and fifty के मार्क को यहाँ पर टच कर सकता है, जो कि एक नेक्स्ट रेजिस्टेंस है। मतलब लगभग लगभग बयालीस हज़ार चार सौ बयालीस हज़ार पाँच सौ के मार्क को टच कर सकता है। अगर इसके फर्दर और ऊपर जाता है यहाँ से मार्केट, तो यहाँ से फर्दर और यहाँ पर जो ऊपर जा सकता है जो कि है फोर्टी सिक्स थाउजेंड और फोर्टी सिक्स थाउजेंड फाइव hundred का मार्क। अगर यहाँ से और फर्दर अगर ऊपर जाता है मार्केट तो यहाँ पर ये फिफ्टी थाउजेंड के आसपास के मार्क को भी टच कर सकता है। लगभग लगभग अगर हम बात करें तो ये यहाँ से जो है ये basically fifty thousand one fifty one thousand two hundred के मार्क के आसपास जो है टच कर सकता है। आप देख सकते हैं यहाँ पर ये है रेजिस्टेंस और यहाँ पर मैंने भी ये रेजिस्टेंस और अपना थर्ड टारगेट जो है वो मार्क किया हुआ है अपने चार्ट के ऊपर। और साथ ही साथ नीचे ऑफकोर्स स्टॉप लॉस भी मार्क किया हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो स्टॉप लॉस है मैंने यहाँ पर thirty three thousand nine hundred and forty eight का यहाँ पर मार्क किया हुआ है ये वाला, क्योंकि यहाँ पर जो ये जो है ये विक यहाँ तक गई थी नीचे की तरफ, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि इसके नीचे जो है मार्केट बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए, ताकि जो मेरा ट्रेड है यहाँ पर वो जो है उस तरीके से एग्जीक्यूट हो सके। आप सब लोगों को भी मैं यहाँ पर ट्रेडिंग सजेशन अभी इस वीडियो के अंदर नहीं दे रहा हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए ये चीज़ बता रहा हूँ आपको इस वीडियो के अंदर। तो फिलहाल के लिए ये चीज़ें जो है वो बनी हुई हैं, आप चाहें तो उस तरीके से आप भी सीख सकते हैं, देख सकते हैं क्या कुछ हो रहा है। अब आप सब लोगों को एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूँगा। यहाँ पर एक बुलिश पैटर्न और यहाँ पर बन रहा है, आप देख सकते हैं ये एक यहाँ पर बन रहा है शोल्डर, यहाँ पर बन रहा है हेड और ये बन रहा है एक और शोल्डर, राइट। तो जब ये यहाँ पर head and shoulder, inverse head and shoulder pattern बन जाता है, मतलब कि उल्टा हेड एंड शोल्डर पैटर्न, जहाँ पर ये जो है एक शोल्डर हो गया, उसके बाद ये हेड हो गया और उसके बाद ये एक और शोल्डर हो गया, राइट। तो इसका मतलब है कि यहाँ से प्राइस जो है वो ऊपर की तरफ शूट कर सकता है। This is what exactly is expected at the moment यहाँ पर B T C के प्राइस के ऊपर। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि चल रही हैं यहाँ पर। और साथ ही साथ आप सब लोगों को एक चीज़ और बताना चाहूँगा, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि options trading, right, B T C के ऑप्शंस ट्रेडिंग जैसे फ्यूचर्स ट्रेडिंग होती है वैसे ही एक ऑप्शंस ट्रेडिंग भी होती है, जिसका वीडियो अगर आप चाहें तो आप देख सकते हैं, हमारे चैनल के ऊपर अवेलेबल है। अगर आप सर्च करेंगे तो आपको बिल्कुल मिल जाएगा। ऑप्शंस ट्रेडिंग में जो Binance है वो सिर्फ और सिर्फ वन डे का ऑप्शन प्रोवाइड करता है, लेकिन बहुत सारे और एक्सचेंजेस है जो कि मंथली एक्सपायरी के साथ भी ऑप्शंस जो है वो प्रोवाइड करते हैं। तो अगर मैं आपको बताऊं कि अट्ठाईस तारीख को, मतलब कि अभी से दो दिन के बाद जो है यहाँ पर एक्सपायरी होने वाली है ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट की, राइट, क्योंकि हर महीने के आखिरी फ्राइडे को जो है वो ऑप्शंस कॉन्ट्रैक्ट जो है वो यहाँ पर एक्सपायर हो जाते हैं। आपने पिछले महीने तक ये चीज़ नोटिस की होगी कि हर महीने के आखिरी फ्राइडे के आसपास तक जो है वो मार्केट लगभग लगभग जो है वो डंप हो जाता है और उसके बाद जो है वो मार्केट पंप होता है, राइट। और यहाँ पर जब डंप होता है तो उस समय पर जितने भी बुल्स हैं वो वहाँ पर जो है वो रेक्ट होते हुए से नजर आते होते हैं, राइट, क्योंकि एक्सपायरी वाले दिन जो है वो मार्केट नीचे गिर रहा होता है। इस तरीके से चीज़ें चल रही होती हैं। लेकिन आप सब लोगों को एक चीज़ बहुत अच्छे से बता दूं कि इस बारी जो इंडिकेशन लग रहे हैं वो इंडिकेशन ये लग रहे हैं कि इस बारी बुल्स रेक्ट नहीं होंगे और इस बारी जो रेक्ट होने की जो सिचुएशन होगी वो होगी बेयर्स की। यहाँ पर हो सकता है कि मार्केट काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से ऊपर की तरफ निकल जाए, जिस तरीके से यहाँ पर दिख रहा है चार्ट्स के ऊपर, और यहाँ पर बहुत ज़्यादा बड़ी पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पर मार्केट में जो एक्सपायरी हो ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट्स की, जो कि अट्ठाईस तारीख को होने वाली है, उस ऑप्शन एक्सपायरी के समय पर जो बेयर्स हैं वो यहाँ पर रेक्ट हो जाएं और यहाँ पर जो मार्केट है वो यहाँ से चला जाए ऊपर। आप में से मैं उम्मीद करता हूँ कि काफ़ी सारे लोगों ने जो कमेंट किया होगा थोड़ी देर पहले यहाँ पर जो जाके वो बेयरिश जो है सेंटीमेंट्स के लिए किया होगा कि आप कल तक जो है वो बेयरिश थे, राइट। ये सारी चीज़ें मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, बाकी तो आपने जैसा सोचा होगा उस तरीके से हो सकता है, राइट। लेकिन मैं यहाँ पर ये जो चीज़ है आप सब लोगों को बता दूँ कि बहुत सारे लोग जो हैं वो मार्केट के अंदर बेयरिश सिचुएशन जो है वो समझ के बैठे हैं कि यहाँ से मार्केट जो है वो बेयरिश नीचे की तरफ आ सकता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है वो फियर जो है मार्केट के अंदर बढ़ चुका है, राइट। तो इसीलिए ही यूजुअली मार्केट जो है वो ऑपोजिट प्ले करने की कोशिश करता है, राइट। अगर आप बहुत ज़्यादा लोग जो ऑलरेडी बेच चुके हैं, जो सोच रहे हैं मैं और ज़्यादा नीचे जाएगा तब मैं खरीदूंगा, और यहाँ पर ही नीचे वाले जोन में जो है वो बेच के बाहर निकल गए थे, तो उन सब लोगों के लिए ये चीज़ कहना चाहूँगा कि ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट जो जो लोग नीचे यहाँ पर सेल कर कर निकल चुके थे उनके पास अभी भी यहाँ पर काफ़ी अच्छा चांस हो सकता है कि यहाँ पर अगर बाइंग अगर अपनी बनाना चाहें तो। लेकिन अगर यहाँ से मार्केट अगर एक बारी शूट करना अगर ऊपर की तरफ स्टार्ट किया तो ये मार्केट काफ़ी ऊपर तक जो है वो जा सकता है। तो ये सारी सिचुएशन जो है जाके यहाँ पे बनी हुई है। अब चलते हैं हम यहाँ पर डॉज कॉइन के बारे में बात करेंगे। डॉज कॉइन का ये चार्ट है। डॉज कॉइन के चार्ट को एक्सप्लेन करने से पहले आप सब लोगों को एक ट्वीट पे लेके चलना चाहूँगा, जो कि आप सब लोग देख सकते हैं कि बैरी सिल्बर्ट, जो कि मैंने आप सब लोगों को पहले भी बताया था अपने पिछले पहले वीडियो के अंदर, मतलब कि इससे पहले मैंने आप सब लोगों को जब डॉज का अपडेट जब दिया था तब उस समय पर मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर बैरी सिल्बर्ट, जो कि यहाँ पर आप इनकी प्रोफाइल पर जाकर देख सकते हैं कि ये सी ई ओ एंड फाउंडर है डी सी जी ग्रुप के, मतलब कि डिजिटल करेंसी ग्रुप के, राइट। और उसके साथ साथ parent of Grayscale, Genesis Trading, CoinDesk, right, काफ़ी सारी कंपनीज के साथ ये जुड़े हुए हैं, राइट। इन्होंने ये ट्वीट किया था कि अब उस समय पर जब यहाँ पर सेवेंटी सेंट्स और सेवेंटी फोर सेंट्स के आसपास का प्राइस चल रहा था डॉज कॉइन का, तो इन्होंने किया था शॉर्ट, राइट। और शॉर्ट करने के बाद साथ ही साथ यहाँ पर ये एक कमेंट लिख दिया था, and to make it interesting, right, if Dogecoin hits one dollar by May thirty first, we will donate one million dollar charity charitable cause selected by Dogecoin community, right. जो है ये डोनेशन कर देंगे वन मिलियन डॉलर का जो कि डॉज कॉइन की कम्युनिटी जहां पर भी डिसाइड करेगी वहां पर। तो इसीलिए ही डॉज कॉइन की कम्युनिटी के पास इस समय पर काफ़ी बड़ा चैलेंज है कि थर्टी फर्स्ट मई से पहले पहले इस कॉइन को जो है डॉज कॉइन को वन डॉलर का मार्क जो है वो टच करा दें, ताकि वहां पर जो है ये एक डोनेशन जो उनको जो है वो ले सकें और उसके बाद वहां पर अपनी कम्युनिटी के वेलफेयर के लिए या फिर जहां पर भी वो चाहते हैं वहां पर जो है वो चैरिटेबल ट्रस्ट को जो है वो जा सके, राइट। तो इस तरीके से काफ़ी बड़ा चैलेंज है ये। अब यहीं पर ही इसी के साथ साथ सिर्फ और सिर्फ इस यहाँ पर ट्वीट से कुछ नहीं होता है ऑफकोर्स, तो यहाँ पर इसके पीछे जो चार्ट है, चार्ट एनालिसिस है, वो भी डेफिनेटली ज़रूर छुपी है। तो यहाँ पर चार्ट एनालिसिस भी आप सब लोगों को करके बता देते हैं यहाँ पर कि डॉज कॉइन के ऊपर क्या कुछ सिचुएशन बन रही है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे क्लियरली तो ये आपको एक एलियट वेव पैटर्न आपको सबको यहाँ पर दिखेगा, राइट। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये जो है ये पहला वेव गया था ऊपर, दूसरा वेव गया था यहाँ पर नीचे, थर्ड वेव गया यहाँ पर ऊपर क्योंकि थर्ड वेव सबसे ज़्यादा बड़ा होता है, फोर्थ वेव गया नीचे ये वाला, और फिफ्थ वेव जाने की तैयारी में है ऊपर की तरफ, राइट। तो ये सिचुएशन यहाँ पर बनी हुई है। और जब फोर्थ वेव नीचे की तरफ आया था तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं कि जब भी नीचे की तरफ जब करेक्शन आती है तो ए बी सी पैटर्न में करेक्शन आती है। आप देख सकते हैं ए बी सी, राइट, ये ए बी सी करेक्शन जो है वो हो चुकी है। अब यहाँ पर एक जो रेजिस्टेंस यहाँ पर दिख रहा है वो यहाँ पर दिख रहा है clearly zero point four four के आसपास, zero point four three four four के आसपास, राइट, फोर फोर मान के चलेंगे हम। यहाँ पर आप मेरे चार्ट के ऊपर क्लियरली देख सकते हैं जीरो पॉइंट फोर फोर के लेवल्स जो यहाँ पर मार्क्ड हैं, क्योंकि यहाँ पर इससे ऊपर नहीं जा पाया था प्राइस जब पिछली बारी ऊपर की तरफ गया था, तो यहाँ पर ये रेजिस्टेंस है। जैसे ही इस प्राइस ने अगर ये जीरो पॉइंट फोर फोर के मार्क को अगर इसने ब्रेक किया तो एक तरीके से हमको ये कंफर्मेशन मिल जाएगी कि अब यहाँ से जो है ये रेजिस्टेंस ब्रेक हो रहा है, अब यहाँ से फर्दर ऊपर की तरफ जा सकता है। आप क्लियरली देख सकते हैं रेजिस्टेंस यहाँ पे मेरे चार्ट के ऊपर मार्क्ड है। अब यहाँ पर जब ये ऊपर की तरफ जाएगा तो ये कितना ऊपर जा सकता है उस चीज़ के बारे में डेफिनेटली बात करेंगे। तो इस चीज़ के लिए हम यहाँ पर लगाएंगे फिबोनाची लेवल्स को। तो फिबोनाची काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा यहाँ से, क्योंकि फिबोनाची ही हमको बताता है, फिबोनाची एक्सटेंशन ही हमको बताएंगे कि ऊपर की तरफ कहाँ तक जा सकता है डॉज कॉइन का प्राइस। तो यहाँ से मैं मार्क करता हूँ फिबोनाची, राइट, हमने ये मार्क कर लिया। अब यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये जो पहला जो यहाँ पर रेजिस्टेंस है वो है यहाँ पर फाइव थ्री के आसपास, जीरो पॉइंट फाइव थ्री जो कि सिक्सटी वन पॉइंट एट के आसपास आसपास है। अगर यहाँ पे जीरो पॉइंट फोर फोर को अगर यहाँ पर क्रॉस कर देता है तो, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो जोन है यहाँ पर ये काफ़ी थोड़ी सी वॉल्यूम है। और उसके बाद जो दूसरा यहाँ पर है वो ये वाला मार्क है यहाँ पर, right, zero point eight seven eight six वाला लेवल, जो कि करीब करीब अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर सिक्सटी थ्री सेंट्स के आसपास, sixty three sixty four cents के आसपास है, क्योंकि यहाँ पर भी इस जोन में काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम है, राइट। आप ये चीज़ यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा तक यहाँ पर जो है वो ट्रेडिंग हुई है, तो यहाँ पर भी रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। और उसके बाद अगर ये यहाँ से फर्दर ऊपर जाता है यहाँ पर जीरो पॉइंट सेवन फोर तक, तो यहाँ तक जा सकता है। उसके बाद जो यहाँ पर और ऊपर अगर जाने की कोशिश करी तो यहाँ पर और ऊपर की तरफ यहाँ पर करीब करीब one point six one eight का जो रेजिस्टेंस है, जो कि one dollar point zero seven, right, आप क्लियरली देख सकते हैं। ये जो यहाँ पर मार्क है आप यहाँ पर देख लीजिए एक बारी, ये जो है one point six one eight का जो यहाँ पर मार्क है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, जो कि ये फिबोनाची नंबर है। और यहाँ पर ये जो दिख रहा है वो दिख रहा है one point zero seven three का, राइट। यहाँ पर ये जो मार्क दिख रहा है क्लियरली देख सकते हैं, यहाँ तक जो है वो डॉज कॉइन का प्राइस आने वाले वक्त के अंदर जा सकता है अगर यहाँ पर मार्केट ने सही तरीके से प्ले आउट किया तो। और हो सकता है कि काफ़ी जल्दी चला जाए, क्योंकि यहाँ पर जो Bitcoin की जो फ्यूचर जो ऑप्शंस की जो एक्सपायरी है, जैसे जैसे कि मैंने आप सब लोगों को यहाँ पर अभी थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया था कि ऑप्शंस जो एक्सपायर होने वाले हैं यहाँ पर, और यहाँ पर जो चार्ट पैटर्न है वो भी यहाँ पर inverse head and shoulder pattern बन रहा है, जो कि मैंने अभी आप सब लोगों को एक्सप्लेन किया था कुछ इस तरीके से, राइट। तो ये जो है ये काफ़ी ज़्यादा बुलिश साइन होता है। अगर Bitcoin यहाँ से बुलिश हुआ तो ऑफकोर्स बाकी भी जो क्रिप्टो करेंसीज होंगी वो भी बुलिश हो जाएंगी, और यू एस डी टी पेयर में ऑफकोर्स तो यहाँ पर डॉज कॉइन के भी चांसेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि यहाँ तक वो जो है शायद थर्टी फर्स्ट मई तक यहाँ पर वन डॉलर का मार्क जो है वो शायद टच कर ले। तो ये सारी सिचुएशन बनी हुई है, बाकी टच करेगा या नहीं करेगा ये कहना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, लेकिन उम्मीद है कि ऐसा हो सकता है। अब चलते हैं यहाँ पर हम Bitcoin डोमिनेंस के चार्ट के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर Bitcoin डोमिनेंस का चार्ट ज़्यादा जो है वो डिसाइड करेगा कि यहाँ पे मार्केट जो है वो किस तरीके से रिएक्ट कर सकता है ऑल्ट कॉइन्स के लिए। आपको मैंने अपने पिछले वीडियोस के अंदर बताया था कि यहाँ पर एक जो है ये रेड कलर की जो लाइन आ रही है, राइट, आप देख सकते हैं, और जो कि मैंने आपको अपने पिछले वीडियो में एक्सप्लेन किया था कि यहाँ पर इसने रेजिस्टेंस लिया, उसके बाद नीचे आने की कोशिश कर रहा है। अब यहाँ पर चलते हैं हम डेली चार्ट के ऊपर। तो डेली चार्ट के ऊपर अगर हम चलेंगे तो यहाँ पर हम देखेंगे कि ये किस तरीके से इसी रेड लाइन को टच करने के आसपास ही यहाँ से जो है वो नीचे की तरफ आ रहा है, राइट। और ये जो नीचे की तरफ आ रहा है अब ये वापस अपने सपोर्ट जोन की तरफ घुस रहा है। अब यहाँ पर दो पॉसिबल सिनेरियोज हैं जो कि जो कि एक्चुअली में ऑल्ट कॉइन्स के लिए बनते हैं, राइट। पहला ये कि यहाँ पर नीचे जो सपोर्ट जोन है यहाँ पर आकर डोमिनेंस जो है वो कंसोलिडेट करें, राइट, इस जोन के अंदर कंसोलिडेट करता रहे, और जब तक ये इस जोन के अंदर कंसोलिडेट करता रहेगा तब तक जो है वो यहाँ पर ऑल्ट कॉइन्स धीरे धीरे करके एक एक करके पंप करते रहेंगे। अदरवाइज ये जो सपोर्ट लेवल है इसको तोड़ते हुए जो है यहाँ से ये नीचे की तरफ आ जाए, कुछ इस तरीके से ये फर्दर और डाउन चला जाए, तो यहाँ पर ऑल्ट कॉइन्स और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाएंगे B T C पेयर के अंदर और और ज़्यादा बड़ी जो वो रैली देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर अगर doge coin one डॉलर के आसपास चला गया, क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा बड़ी जो है वो सप्लाई है, तो हो सकता है कि उसकी सप्लाई के चलते यहाँ पर जो मार्केट कैपिटल है जो डॉज कॉइन का वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाए और उसकी वजह से यहाँ पर ये जो सिचुएशन है वो बन जाए कि यहाँ पर ये जो कॉइन के जो प्राइजेस हैं, जो ये Bitcoin डोमिनेंस है वो नीचे की तरफ जो वो शूट कर जाए और यहाँ पर ये जो सपोर्ट बना हुआ है यहाँ पर इस चीज़ को भी यहाँ पर तोड़ जाए। तो ये सारी सिचुएशन मेरे को यहाँ पर लग रही है काफ़ी ज़्यादा हद तक पॉसिबल है जो कि यहाँ पर दिखती है मेरे को, और इस वजह से मैं यहाँ पर मानता हूँ कि ये जो डोमिनेंस है अभी अपने सपोर्ट को ब्रेक कर कर काफ़ी और नीचे की तरफ आ सकती है। और साथ ही साथ हमको यहाँ पर ट्रैक करना होगा इथेरियम के प्राइसेस को भी, क्योंकि अगर इथेरियम अगर B T C पेयर के अंदर शूट किया तो उस सिचुएशन में जो है Bitcoin डोमिनेंस काफ़ी ज़्यादा नीचे की तरफ आ जाएगी, क्योंकि दो इस समय पर जो लीडिंग चीज़ें हो सकती हैं मार्केट के अंदर वो हो सकते हैं इथेरियम और डॉज कॉइन, जो कि यहाँ पर मार्केट कैपिटल काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं और मार्केट कैपिटल बढ़ाने के बाद यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा जो डोमिनेंस है उसको नीचे की तरफ खींच सकते हैं। तो दोस्तों यही कुछ चीज़ें हैं जो कि आप सब लोगों को यहाँ पर एक्सप्लेन करनी थी आज के इस वीडियो के अंदर, Bitcoin डोमिनेंस, Bitcoin और डॉज कॉइन के चार्ट के ऊपर। बाकी सारी जो अपडेट्स है, बाकी सारी जो वीडियोस में जो अपडेट्स रहेगा वो आपको आने वाले वक्त के अंदर ज़रूर आपको देते रहेंगे। आप सब लोगों से ये चीज़ फिर से कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर अभी तक नहीं ज्वाइन किया है तो टेलीग्राम जो चैनल है और जो ग्रुप है उसका लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप बेशक वहाँ पर क्लिक कर कर जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। आप सब लोगों को हम वहाँ पर रेगुलर अपडेट्स हमारे चार्ट से रिलेटेड जो भी चार्ट्स पर अपडेट होती है, कुछ सिग्नल्स होते हैं, हम आपको वहाँ पर देते रहते हैं, जो कि आप अपने जो रिसर्च करने के बाद जो है वो ट्रेड करना चाहें तो कर सकते हैं। तो यही सारी चीज़ें हैं जो कि आप सब लोगों के साथ शेयर करनी थी। तो फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है, इस वीडियो में कुछ सीखने को मिला है यहाँ पर, तो डेफिनेटली इस वीडियो को यहाँ से ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आपको आज का वीडियो। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप सब लोग बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।